नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel ShivaOnlineClasses में। दोस्तों आज की इस वीडियो में 10 क्वेश्चंस होंगे जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। तो चलिए दोस्तों बिना समय गवाए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो दोस्तों ये वीडियो जो है वो केवल डिफेंस के एग्जाम्स, जैसे कि आप देख रहे हैं नीचे आर्मी, एयरफोर्स, नेवी और अदर डिफेंस एग्जाम जो भी अर्धसैनिक बल होते हैं उनके रिटन एग्जाम को ध्यान में रखते हुए बनाई गई है। तो दोस्तों फर्स्ट क्वेश्चन लेते हैं इस वीडियो का हम। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे में सबसे ऊपर कौन सा रंग रहता है? राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे में सबसे ऊपर कौन सा रंग रहता है? ऑप्शन हैं आपके सफ़ेद, ऑप्शन बी हरा रंग, ऑप्शन सी सफ़ेद और हरा रंग एंड ऑप्शन डी गहरा केसरिया रंग। तो क्वेश्चन नंबर वन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी गहरा केसरिया रंग। नेक्स्ट क्वेश्चन ले लेते हैं क्वेश्चन नंबर टू, राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे में बीच में कौन सा रंग रहता है? ऑप्शन है आपके सफ़ेद रंग और हरा रंग, ऑप्शन बी हरा रंग, ऑप्शन सी सफ़ेद रंग एंड ऑप्शन डी है आपका दोस्तों केसरिया रंग। तो क्वेश्चन नंबर टू का सही आंसर होगा ऑप्शन सी सफ़ेद रंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री, राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे में सबसे नीचे कौन सा रंग रहता है? तो ऑप्शन है आपके ऑप्शन ए हरा रंग, ऑप्शन बी सफ़ेद रंग, ऑप्शन सी गहरा केसरिया रंग एंड ऑप्शन डी है आपका इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का सही आंसर है ऑप्शन ए हरा रंग। नेक्स्ट क्वेश्चन ले लेते हैं दोस्तों हम क्वेश्चन नंबर फोर, राष्ट्रीय ध्वज की लंबाई चौड़ाई का अनुपात कितना है? राष्ट्रीय ध्वज की लंबाई चौड़ाई का अनुपात कितना है? तो ऑप्शन हैं आपके दो अनुपात दो, ऑप्शन बी दो अनुपात तीन, ऑप्शन सी तीन अनुपात दो एंड ऑप्शन डी एक अनुपात दो। तो क्वेश्चन नंबर फोर का करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी तीन अनुपात दो। क्वेश्चन नंबर फाइव है, राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे का सफेद पट्टी किस बात का संकेत है? तो ऑप्शंस होंगे आपके ऑप्शन ए शांति और सत्य का, ऑप्शन बी साहस और विकास, ऑप्शन सी विकास और सत्य का एंड ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए शांति और सत्य का। तो जो राष्ट्रीय ध्वज में हमारे सफ़ेद पट्टी है उसका जो प्रतीक होता है वो शांति और सत्य का प्रतीक है। तो दोस्तों इस वीडियो की अगर आप pdf फाइल को डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल के जो इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन है उसमें जाकर आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। अभी इस वीडियो में पांच क्वेश्चंस और होंगे। उससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे का हरा रंग क्या दर्शाता है? ऑप्शन है आपके विकास और उर्वरता को, ऑप्शन बी विकास और सत्य को, ऑप्शन सी शांति और सत्य को, एंड ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का सही आंसर है ऑप्शन ए विकास और उर्वरता को। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन, राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे के चक्र में कितनी तीलियां हैं? राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे के चक्र होता है जो, उसमें कितनी तीलियां होती हैं? तो क्वेश्चन नंबर सेवन का जो दोस्तों सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी चौबीस तीलियां। नेक्स्ट क्वेश्चन ले लेते हैं हम क्वेश्चन नंबर एट, भारत का राष्ट्रीय पक्षी है। भारत का राष्ट्रीय पक्षी कौन सा है? ऑप्शन है आपके ऑप्शन ए हंस, ऑप्शन बी है तोता, ऑप्शन सी होगा दोस्तों आपका मोर, एंड ऑप्शन डी है आपका इनमें से कोई नहीं। तो भारत का राष्ट्रीय पक्षी होता है दोस्तों मोर, तो इसलिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर एट का सही आंसर होगा ऑप्शन सी मोर। नेक्स्ट क्वेश्चन ले लेते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन, भारत का राष्ट्रीय पुष्प है। भारत का राष्ट्रीय पुष्प कौन सा है? तो ऑप्शन है आपके ऑप्शन ए कमल, ऑप्शन बी गुलाब, ऑप्शन सी चमेली एंड ऑप्शन डी होगा आपका इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का सही आंसर होगा आपका ऑप्शन ए कमल। भारत का जो राष्ट्रीय पुष्प है वो कमल है। नेक्स्ट क्वेश्चन ले लेते हैं हम क्वेश्चन नंबर टेन, भारत का राष्ट्रीय पेड़ कौन सा है? भारत का राष्ट्रीय पेड़ कौन सा है? ऑप्शन है आपके ऑप्शन ए बरगद, ऑप्शन बी नीम, option C Ashok and option D है आपका इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर टेन का सही आंसर है ऑप्शन ए बरगद। भारत का राष्ट्रीय पेड़ बरगद होता है। तो ये थे हमारे दस क्वेश्चंस। ये वीडियो काफ़ी महत्वपूर्ण है दोस्तों, खास करके आर्मी के एग्जाम के लिए। अगर वीडियो पसंद आए तो हमारे वीडियो को लाइक करें और आपके इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए दोस्तों, थैंक यू फॉर वॉचिंग। कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।